उत्यप्रदेश की जिन्पत अम्रोहा में मामुली विवात को लेकर दबंगों नी पिड़त की साथ की शर्मनाग कर्टूद युवक का गुपतां काट उसकी बहन को किया लहु लुहान तहरे देने की बाद भी पुलीस ने नहीं की कोई भी कारवाई खुले आम खूम रहे द गुदवार की राज साड़े दस बजे जौन लीवा हमला करते हुए लहु लुहान कर दिया पिड़त पक्ष ने मीडिया को बताते हुए कहा कि जब मेरा बेटा काम से वापस लोट रहा था तो कनीटा रोड लाल बाग के नजीक इंटों के चट्टे के पीछे 6-7 लड़को ने बेटी को पकड़ लिया और धारदार हत्यार से जौन लीवा हमला करते हुए इसका गुपतांग काड़ दिया बीद बचाओ करनी आई बेहन के उपर भी धारदार हत्यार से हमला करते हुए इसको भी लहु लुहान कर दिया पिड़ित पक्ष का आरोपे की दबंग आरो से शाहिद एहमद की रिपोर्ट इनले रहने वाले यह जाटना है आपके बेटे के साथ हमारे बेटे के साथ में बाइसाब चट्टे के बीश है करेटा रोड पर इसके लिंक आट देगा है बिदो प्रक्राइब किन लोगों ने किया गटना यह अपकर दुद्देशियों के लिए चाहिए उन लडब हो गये एक का नामचों दूंदरा आप जानीस और आवगों और हैं जानी स्कारूरा है को पोर नाम कर लोगा है कि लड़के मौई मर्यान के हैं ऐसकी शिकायत पुलीस में गया हम चार बात गाये वे हैं चार बात जब कि गट्टा यह जो फूरी लड़की के छुधी वे मगजी है पूलिस ने क्या वो सुनवाएं नहीं हमारी चाहते हैं आप बता आप क्या जामेज में हमारे बच्छा सजोड़ी बस और बताई अपकों से जहां के रहने वाली हो अच्छे यह आपके भाई के साथ घटना हुई है क्या है घटना इसके सड़क पर काम पिसा रहा था तो इसक क्यां अनमने हो पऌता है क्योंक पूर से और रहिस के लडगे है और यह तो है वह किसी और कला आ पका भाई कहां से आ रहा था प्रफ़ाइब नियुक्त प्रफ़ाइब तो जैसे में पहले पाप में च्छत पे तो मुझे इशारे से उन्होंने भगाया तो पीछे भागने लगे पिर में पहले पट्टा मारा पेक के और जब मैं गिर गई जब मेरे पता नहीं क्या तेर्श चीज मारी उन्होंने किसी पायत कि थाने करी थी मेडिकल भी उपावाए तो उन्हीं के पास है कर रहा हम गए भी थे रिपोर्ट भी लेने हम कप्तान के पास जाते तो रहाने दी नहीं आए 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 आए